19 अप्रैल 2024 देश की 18वीं लोकसभा की आम चुनाव पहला चरण और मतदान शुरू हो चुका। या कहें कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश के महापर्व, लोकतंत्र के इस महापर्व का आगाज हो चुका है। देश की पाँच लोकसभा सीटों पर सात चरणों में चुनाव हो रहे हैं और आज से उसका आगाज हो गया। इस बीच जब मतदान सुबह करीब सात बजे से तमाम मतदान केंद्रों पर, तमाम संसदीय क्षेत्रों के मतदान केंद्रों पर शुरू हुआ, तो अब जाकर के लगभग यहाँ तीस प्रतिशत के आसपास मतदान होने को आया है। हालाँकि सभी संसदीय क्षेत्रों का स्तर अलग-अलग है, कहीं पर लगभग तीस प्रतिशत मतदान हो चुका है तो कहीं पर अभी बीस से बाईस और पच्चीस प्रतिशत है। इस बीच पश्चिम बंगाल में अब तक यानी कि करीब दो और ढाई बजे तक आज का सबसे ज्यादा मतदान पश्चिम बंगाल में अब तक हमें देखने को मिला। इस बीच बात करेंगे हम बिहार पर। बिहार जिस तरीके से यहाँ केंद्र बना हुआ है इस वक्त और उसका मुख्य कारण रहा इस साल जिस तरीके से मुख्यमंत्री Nitishkumar ने महागठबंधन, इंडिया गठबंधन छोड़कर वापसी एनडीए गठबंधन में कि उसके बाद से बात करेंगे यहाँ पर बिहार के सियासी संग्राम पर। चार सीटों पर पहले चरण में बिहार में चुनाव है। बात करेंगे इन चारों सीटों के समीकरणों की और बात करेंगे यहाँ पर बीजेपी की तैयारी और उसके नारे की आखिरकार बात जरूरी है। नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ अक्षय अग्रवाल। दिनेश हमारे सहयोगी हैं, बात करेंगे दिनेश से। दिनेश, लोकतंत्र का महापर्व अठारहवीं लोकसभा देश की है, भारत की है और पहले चरण में देश की 102 सीटों पर मतदान जारी है। बिहार की चार सीटें हैं। बिहार में कैसा प्रदर्शन करती भाजपा दिख रही है?
देखिए, इस बार का जो चुनाव है ये कहीं ना कहीं 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर देखें तो ज्यादा पेचीदा दिखाई दे रहा है, क्योंकि एक तरफ जहां मुझे याद आता है 2014 में जिस वक्त चुनाव हो रहे थे उस दौरान यूपीए सरकार से रिपोर्ट कार्ड मांगा जा रहा था कि आपने जो 10 साल शासन चलाया है उसका रिपोर्ट कार्ड पेश कीजिए। ऐसे में कहीं ना कहीं सेम सिचुएशन अब बीजेपी के सामने है। देश की जनता लगातार जिस तरीके से महंगाई है, बेरोजगारी है और एक लिमिटलेस यहाँ पर जिस तरीके से बेरोजगारी बढ़ती जा रही है लगातार, उस मुद्दे पर युवा में खास तौर पर इसका आक्रोश देखने को मिल रहा है। लेकिन फिलहाल जो बीजेपी की सरकार है वो लगातार ये दावे कर रही है कि हमने 2014 में जिस तरीके से जो वायदे किए थे वो पूरे किए हैं, 2019 में जो वायदे किए थे वो पूरे किए हैं और मुख्य आधार यहाँ पर धारा 370, राम मंदिर, यूसीसी और इसके साथ साथ जिस तरीके से महिला, जो मुस्लिम महिलाओं की बात की जाए तो यहाँ पर भी एक तरीके से तीन तलाक का मुद्दा जो था वो बड़ा मुद्दा था, उसको खत्म किया और उसका क्रेडिट बीजेपी लेने की कोशिश की जा रही है।
महिला बिल्कुल तीन तलाक खत्म किया जी।
इसके साथ साथ 2024 के लोकसभा चुनाव में कहीं ना कहीं बीजेपी एक संकेत देना चाहती है कि वन नेशन वन इलेक्शन का फॉर्मूला ला करके हम देश को एक अलग दिशा में यहाँ पर ले जाने का काम करेंगे और इसके साथ साथ तैंतीस फीसदी महिलाओं को भागीदारी देने की जो बात की जा रही है वो एक बड़ा मुद्दा है, लेकिन इस बार चैलेंज ज्यादा जो है गंभीर है क्योंकि तमाम विपक्षी दल एक मंच पर मौजूद हैं। बिहार की बात आपने की, वहां पर आरजेडी सबसे बड़े राजनीतिक दल के रूप में चुनाव लड़ रही है और ऐसे में कहीं ना कहीं tejaswiyadav के लिए अग्नि परीक्षा है क्योंकि आगे आने वाला वक्त कहीं ना कहीं tejaswiyadav के लिए Nitishkumar भी ऐलान कर चुके हैं। यदि अक्षय आपको याद हो कि जिस दौरान उन्होंने Nitishkumar के साथ मिलकर के सरकार बनाई थी, उस, उस समय उन्होंने कहा था कि बिहार का भविष्य तेजस्वी है, यानी कि आगामी वक्त में कहीं ना कहीं बिहार में विधानसभा के जो चुनाव होने हैं उसका ये सेमीफाइनल देखा जा रहा है।
जी, जी, बिल्कुल। बिल्कुल सेमीफाइनल देखा जा रहा है क्योंकि अगले साल राज्य में बिहार में दो विधानसभा सीटों पर भी आम चुनाव वहां की यानी विधानसभा चुनाव होना। दिनेश, जिक्र किया आपने प्रमुख मुद्दों का, तीन तलाक का जिक्र किया, आर्टिकल 370 का जिक्र किया, राम मंदिर का जिक्र किया यहाँ पर।
जी।
लेकिन अगर देखा जाए बीजेपी जिस तरीके से इन्हें अपने द्वारा किए गए इन फैसलों, अपनी सरकार के द्वारा लिए गए इन फैसलों को मुद्दा बनाने में जुटी है, लेकिन मुद्दे भी बहुत पुराने हैं। तीन तलाक का जब भी जिक्र आता है तो उन्नीस सौ पचासी में हुए शाहबानो मामले को नहीं भुलाया जा सकता, यहाँ पर आर्टिकल 370 को कतई नहीं भुलाया जा सकता, राम मंदिर को लेकर जिस तरीके से लंबी सुनवाई चली है 70, 75, 80 सालों, उसे नहीं भुलाया जा सकता।
जी।
तो जो मुद्दे उतर ये लेकर बीजेपी उतरी है, क्या फायदा नहीं मिल नहीं पाएगा इससे?
देखिए, फिलहाल यदि अक्षय देखा जाए तो मैं कल एक सर्वे देख रहा था और उसमें राम मंदिर का मुद्दा जो है आठ फीसदी लोग इस पर बीजेपी का सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ साथ तीन फीसदी लोग जो है वो धारा 370 के मुद्दे के ऊपर भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में है। इसके अलावा यदि बात की जाए तो करीब बयालीस फीसदी एक बड़ी एजेंसी है जिसने सर्वे किया है, बयालीस फीसदी जो लोग हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पीएम का चेहरा मान देख रहे हैं। अड़तीस फीसदी लोग यहाँ पर राहुल गांधी के समर्थन में जाते दिखाई दे रहे हैं। देखिए, एक बड़ा इंपैक्ट क्रिएट हुआ है जब से चुनाव के ठीक पहले अरविंद केजरीवाल को जो गिरफ्तार किया गया है, दिल्ली के मुख्यमंत्री अपनी एक राजनीतिक साख बना रहे थे देश के पटल पर, देश के सामने एक ऐसी छवि बना रहे थे कि ईमानदार नेता आपका होना चाहिए, वो ऐसा नेता होना चाहिए जो कि जन कल्याणकारी योजना का क्रियान्वयन कर सके। और ऐसे में कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल की छवि जो पंद्रह सोलह फीसदी बनती हुई नजर आ रही थी वो गिर करके छह से सात फीसदी आ गई है क्योंकि सक्रिय राजनीति से दूर हो गए हैं। ऐसे में यहाँ पर तमाम जो मुद्दे हैं, जहां पर धारा 370 की बात कर ली जाए, राम मंदिर की बात कर ली जाए, या फिर तीन तलाक की बात कर ली जाए, या फिर वन नेशन वन इलेक्शन की बात कर ली जाए, या यूसीसी की बात कर ली जाए, लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा जो है उस दौरान किसानों का एमएसपी देने का था और बेरोजगारी खत्म करने का था। और ये दो ऐसे मुद्दे हैं अक्षय जहां पर बीजेपी फंसती हुई नजर आ रही है क्योंकि दोनों ही मुद्दों में नाकाम साबित हुई है।
दोनों मुद्दों में बीजेपी नाकाम साबित होती नजर आ रही है। और खासतौर पर जिस तरीके से किसान आंदोलन चला, तीन कृषि कानून सरकार के द्वारा पेश किए गए, हालांकि एक कानून था जिसमें संशोधन किया गया था और दो नए कानून थे जिसके खिलाफ एक साल से भी लंबे वक्त तक किसानों ने आंदोलन किया और वो एक ऐसा प्रमुख मुद्दा माना जा रहा है जिससे बीजेपी बैकफुट पर नजर आ रही है। ऐसे में दिनेश, यहाँ पर बिहार की जिस तरीके से बात जारी है, Nitishkumar का भी आपने जिक्र किया, सवाल मेरा रहेगा कि Nitishkumar को लेकर उनके करीबी रहे और प्रसिद्ध राजनीति रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने यह दावा किया है कि अगले साल जो राज्य में विधानसभा चुनाव होने हैं, Nitishkumar उससे पहले फिर एनडीए छोड़कर महागठबंधन में चले। कितनी सच्चाई उनके दावे में लगती है?
देखिए, पिछले 10 सालों के ट्रैक रिकॉर्ड को यदि हम देखें अक्षय, तो ऐसा ही प्रतीत होता नजर आ रहा है, क्योंकि 2015 में जब चुनाव लड़ा गया था तो उस दौरान जेडीयू और आरजेडी ने मिलकर के चुनाव लड़ा था। उस दौरान पहली बार डिप्टी CM बने थे tejaswiyadav और लगातार सरकार भी चलाते नजर आए थे। उसके बाद फिर से सरकार बदलते हैं, बीजेपी के साथ आते हैं। 2020 के लोकसभा विधानसभा चुनाव में जब बीजेपी के साथ चुनाव लड़ते हैं, जीत दर्ज नहीं कर पाते हैं, पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं बन, बना पाते हैं, तो फिर से कहीं ना कहीं tejaswiyadav के साथ जाते हैं और बीजेपी पर पार्टी को खत्म करने का आरोप लगाते हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर की जो प्रिडिक्शंस हैं वो सही साबित होती नजर आ सकती हैं, क्योंकि जिस तरीके का ट्रैक रिकॉर्ड पिछले 10 साल में Nitishkumar का रहा है, लोकसभा चुनाव में अपनी पार्टी के बेहतर प्रदर्शन के लिए जब ये देखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी केंद्र की सत्ता पर काबिज हो रही है तो बीजेपी के साथ आ जाते हैं। वहीं जब बिहार की लड़ाई सामने आती है तो वहीं फिर महागठबंधन या आरजेडी की तरफ रुख करते हैं और यही इसी आधार पर कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर जो है अपनी टिप्पणी, अपनी जो स्टेटमेंट देते हुए नजर आ रहे हैं और उनको प्रतीत भी हो रहा है कि बिहार की राजनीति में ऐसा संभव भी हो सकता है।
संभव हो सकता है। इसका प्रमुख कारण यह है कि बिहार के जो बीते दो विधानसभा चुनाव रहे, वहां पर Nitishkumar को लालू प्रसाद यादव से हाथ मिलाकर फायदा रहा, जबकि लोकसभा में लालू के साथ नुकसान रहा। वहीं राज्य के विधानसभा चुनावों में बीजेपी के साथ नुकसान रहा, जबकि लोकसभा में बीजेपी के साथ फायदा रहा। यानी कुल मिलाकर के Nitishkumar को लेकर प्रशांत किशोर ने जो बात कही कि अगले साल होने वाले राज्य के विधानसभा चुनावों से पहले वो फिर लालू के साथ चले जाएंगे, लालू की लालटेन पर लटक जाएंगे, ये वाकई में हो सकता है। लेकिन क्या हो सकता है आपके मुताबिक, अपनी राय इस पर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस पेशकश में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS।